आज हम बात करेंगे एक small cap की company के बारे में किसका buyback offer आया है और किस rate पर आया है वो हम जानेंगे और इसका record date क्या है वो भी हम जानेंगे और अगर आप यह देखेंगे तो small cap की company है education related company है और यह देख सकते हैं now need education limited है 126 के उपर चल रहा है इसने हाली में 52 week low बनाया था जो है 109 का और 52 week high देखेंगे तो 179 का इसका high है और इस company के काफी अच्छे results आया है और buyback offer भी इस company ने किया है तो वो letter भी आपको दिखाने आ ला हूँ जिसके पास भी इस company के stock है वो easily buyback के अंदर दे सकते हैं और इसका अगर आप market cap देखेंगे तो 2949 के करीबे चोटी company है दो का face value है इसका अगर आप financials की बात करेंगे तो जून quarter में काफी बैतर इन results आये इनका sales का turnover था 669 का और पहले था 212 तो लगबग 3 times इनका sales का turnover जून quarter के अंदर बड़ा है जो की काफी बैतर है और इनका net profit भी अगर आप देखेंगे तो 126 करोड का है और पहले था 15 करोड का तो net profit भी अगर आप देखेंगे तो काफी अच्छा बड़ा है इस quarter के अंदर और इनका जो buyback offer आये उसके बारे में हम जानेंगे यह आप देख सकते हैं यह letter मैंने BSE की website से निकाला है लगबग 46,087,500 जो share से 2 रुपे का face value है लगबग 2% total paid up capital में से 2% buyback करने वाले हैं औ और लगबग यह 160 रुपीज के rate पर buyback करने वाले हैं तो अभी 126 के उपर चल रहा है और यह 160 के उपर buyback करेंगे और इसका जो record date रहने वाला है वो लगबग 31st August 2018 का है तो नजजी की record date है और 160 का इसका buyback है और जिसके पास भी इस company के share से वो tender offer कर सकते हैं record date के बाद और इ share holding pattern देखेंगे तो company की की जो promoters है उनका लगबग 61.78 के करीब इनका promoter की holding है बाकि public mutual funds की सब मिला के 38.22 की holding है तो company अच्छी है लेकिन आप अपना research जरूर करिएगा अपने advisor की सला जरूर लीजेगा यह एक news ती जो आप तक मैंने पहुचा ही और जिसके पास stock है वो easily यहा निकाल सकते हैं बाइबेक के अंदर तो चलिए आज के लिए इतना ही बोलना था और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो like करेगा और हमारे चैनल को subscribe जरूर करेगा ताकि इसे ही important updates आप तक हम पहुचाते रहें चलिए thank you